हेलो दोस्तों तो आज मेरे आपका मेरे चैनल पर स्वागत है तो आज मैं आपके लिए लाए हूँ गलविंग का टेक्निक तो आपको पता होगा कि गलव्स क्यों पहनते हैं तो इसले हम पहनते हैं और गलव्स पहनने का दूसरा पर्पोस क्या होता है कि जब हम लड या तूसरे सेक्रेशन को टूच करने होते हैं यानि उन्हें हम छूते हैं तो वह से हमें infection हो सकते हैं इसलिए हम उस्से infection को प्रिवेंट करने के लिए gloves को use करते हैं तो आपको steps तो पता होगा कि gloves कैसे पहनते होंगे तब मैं आपके लिए ये रिटर्न डेमेंस्ट्रेशन भी करूंगी तो आपका यहाँ पर step 5th step है जो कि एक sterile glove को यहाँ पर आपका दिखाया है तो यहाँ पर मेरे पास gloves है लेकिन मेरे पास sterile gloves नहीं है तो मैं इसे use करने वाली हूँ लेकिन आपको मैं process सब दिखाऊंगी तो शुरू करते हैं पहले यहाँ पर आपका sterile gloves याँ एक ट्रे में रखना है clean tray मेरे पास ट्रे नहीं है तो मैं इसे use करने हूँ बोड को तो पहले आपको क्या करना है sterile gloves है यानि कि इसे समझे कि sterile gloves है तो आपको यह touch नहीं करना है या आपको इसके मदद से लगाना है आपको इधर उदर टच नहीं करना तो यहाँ पर यह हो गया देखिए यह हो गया तो दूसरा क्या है यह इसे क्या कफ कहते हैं तो दूसरे हाथ के मदद से हम इसे ऐसे touch करेंगे और फिर दूसरे को लगाएंगे कि आपका को कि प्रसें का प्रसें से उटारने का भी एक टेकनिक होता है जैसे पहले आप क्या करेंगे इसे पिंच करोंगे थोरा यहां-पर नविए-डूसरे में चाहिए दोल ओनास यह दूसरे तो यह है यह आपका ठोब गोजम का टेकक्निक में आनी चाहिए यह लईियुकन और डूसरा गुलव क्या है उसके बीतर जाना how चाहिए यह आपका गोजम प्रसेस और भी आपको वीडियो को अप्लोड चाहिए यानि के प्रचिजर्जर्स के ऊपर में लिख दीजिएगा और आपको ग्लॉफिंग का टैकनिक यही है यानि इसमें यही प्रसेस अपनाना पड़ेगा उसके बाद आपको यह यूज करने के बाद क्या करना है कि इसे यह तो इंफेक्शिज हो गया है अगर अपने पेशिंट को टच क्या यानि कि बलड या सिक्रेशन को टच क्या है तो उसे आप यल्लो बीन में डाल दीजिए तो देखते रह मेरी चैनल को